एक्सपायरी है तो बहुत सारे ऑप्शन सस्ते में मिल तो रहे हैं, लेकिन हमारे को यह भी चेक करना है सस्ते में अगर 10 ऑप्शंस मिल रहे हैं उनमें से कौन सा वाला सस्ता ऑप्शन है जिसमें से हीरो बनने की अपॉर्चुनिटी है हमारे पास, वो आइडेंटिफाई करना अभी हम सीखेंगे।
तो आप पचास रुपए की जो कॉल ऑप्शन है या पुट ऑप्शन है वो कम से कम तीन से चार गुना आधे एक घंटे में तुरंत हो जाती है।
हम्म। मतलब कूड़े के भाव में ऑप्शंस मिल रहे होते हैं दो बजे के बाद। अब इतनी सस्ती चीज मिल रही है तो लॉस भी अगर होता है तो बहुत छोटा लॉस होता है और प्रॉफिट अगर होता है तो बड़ा प्रॉफिट हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आज एक बार फिर से मैं नितिन जी को पकड़ के लाया हूं एक्सपायरी पर बात करने का। एक्सपायरी एक ऐसा टॉपिक है जो हर किसी, हर ऑप्शन ट्रेडर के दिल के बड़े, बड़ा करीब होता है, क्योंकि एक्सपायरी ही वो मौका है जहां पर आपको जीरो से हीरो बनने का मौका बड़े आसानी से मिलता है। तो नितिन जी से आज हम डिटेल में सीखेंगे। तो नितिन जी अब हमारे को सिखाइए कि कैसे जीरो से हीरो बना जाए, एक्सपायरी पर स्ट्रेटजी क्या है।
देखिए, सबसे पहले सागर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपने यूट्यूब चैनल पे मुझे आज इनवाइट किया। और अभी Expiry Day हर दिन एक्सपायरी होने लग गई है और हर ट्रेडिंग सेशन एक ट्रेडर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासतौर से जो ऑप्शन ट्रेडर है, क्योंकि वीक में फाइव ट्रेडिंग सेशन होते हैं और पांच के पांच दिन एक्सपायरी है।
हम्म
जैसा आप लोग जानते हैं कि मंडे को मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी हो रही है, ट्यूसडे को फिन निफ्टी की एक्सपायरी हो रही है जिसमें अब काफ़ी अच्छी लिक्विडिटी आ गई है, वॉल्यूम्स भी अच्छे आ गए हैं। और वेडनेसडे को सबका फेवरेट है जो बैंक निफ्टी है जिसकी एक्सपायरी होती है।
हम्म
और आज जब हम लोग वीडियो बना रहे हैं तो ये वेडनेसडे है और आज और आज मार्केट में काफ़ी अच्छी मूवमेंट मिली और एक्सपायरी वाले दिन जो ऑप्शन ट्रेडर है वो मुझे ऐसा लगता है कि उसने हीरो मतलब जीरो को हीरो बना पाया आज वो।
हाँ, आज वेडनेसडे है। हम्म।
और थर्सडे को अपनी निफ्टी की एक्सपायरी होती है और फ्राइडे को अब सेंसेक्स की एक्सपायरी होने लग गई है। तो सेंसेक्स में भी धीरे धीरे लिक्विडिटी आ रही है। तो एक ऑप्शन ट्रेडर को एक्सपायरी की ट्रिक समझना बहुत जरूरी है। तो जैसे आज हम लोग जो बात करने वाले हैं कि जीरो को हीरो कैसे बनाया जाए, यानी वैसी ऑप्शंस जो जिसकी वैल्यूज डिक्रीज हो चुकी है एक्सपायरी वाले दिन, बहुत कम वैल्यू रह गई है, तो हम जो ऐसे ऑप्शन जो जीरो होने की कगार पे उसे हम कैसे पकड़ें ताकि वो हीरो बन जाए। बट इसमें यह भी ध्यान रखना है कि हर ट्रेड आपका हीरो नहीं होगा, कुछ ट्रेड आप करेंगे जीरो भी हो सकता है। तो Option Trading में रिस्क है और उस रिस्क को ध्यान में रखते हुए ही आपको ये वीडियो को देखनी है और हमेशा ये ध्यान में रखना है कि Option Trading रिस्की बिजनेस है, तो हमें रिस्क को भी एनालाइज करना है और रिस्क को एनालाइज करते हुए ट्रिक्स को समझते हुए आगे बढ़ना है। और मेरा ऐसा मानना है कि अगर हम जो ट्रिक्स अभी समझेंगे, इस ट्रिक्स को प्रॉपरली अगर हम यूज कर पाए तो 60 टू 70% हिट रेशियो आप बना सकते हैं। और कुछ ट्रेड आपके जीरो होंगे और कुछ ट्रेड हीरो होंगे। जो हीरो होंगे उसमें आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट मिलेगा, थ्री टाइम्स फोर टाइम्स, और जो जीरो होंगे उसमें छोटा सा नुकसान होगा। तो कुल मिला के आप पूरे ईयर वाइज अच्छे खासे प्रॉफिट में रह सकते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है कि जब भी आप, हाँ
अच्छा, ए, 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 मैं आपको इंटरप्ट करता हूं, एक चीज यहाँ पे ऐड कर देता हूं आप लोगों के लिए। नितिन जी से बेसिकली मैं बचकाने वाले सवाल पूछूंगा, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बिल्कुल बिगिनर्स होंगे, तो मैं कोशिश करूंगा कि बिगिनर टाइप ही मैं सवाल पूछूं, मुझे कुछ नहीं आता वैसे टाइप। अच्छा, इनकी एक और बात को मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूं। अभी जैसे इन्होंने बोला कि एक्सपायरी दिन हमारे पास बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस होते हैं जो कि बहुत सस्ते में खरीद करके, क्योंकि देखो एक्सपायरी है तो बहुत सारे ऑप्शन सस्ते में मिल तो रहे हैं, लेकिन हमारे को यह भी चेक करना है सस्ते में अगर 10 ऑप्शंस मिल रहे हैं उनमें से कौन सा वाला सस्ता ऑप्शन है जिसमें से हीरो बनने की अपॉर्चुनिटी है हमारे पास, वो आइडेंटिफाई करना अभी हम सीखेंगे। साथ ही नितिन जी ने एक, भी, एक बात ये भी बोला कि बैंक निफ्टी सब लोगों का फेवरेट होता है, तो जो शुरुआत में यहीं से पहले करता हूं नितिन सर, ऐसा क्या है बैंक निफ्टी में जो सब लोगों का फेवरेट होता है ये? फिर आते हैं मुद्दे पर।
देखिए बैंक निफ्टी में क्या होता है कि बैंक निफ्टी की वैल्यू बड़ी है। बैंक निफ्टी वैल्यू का मतलब 48,000 पे बैंक निफ्टी है और एक्सपायरी वाले दिन अगर आप 48,000 की कॉल या पुट ऑप्शन देखेंगे तो वो 50-60 रुपए के आसपास मिलती है, ठीक है।
वैल्यू बड़ी है मींस, ठीक है, हम्म, ठीक है,
और बैंक निफ्टी में एक एक मिनट में 50 से 100 पॉइंट का मूवमेंट हो जाता है,
ठीक है, मूवमेंट मतलब गिरेगा भी बढ़ेगा भी, ठीक है,
बढ़ेगा भी। तो अगर आपने सही डायरेक्शन पकड़ लिया तो आप 50 रुपए की जो कॉल ऑप्शन है या पुट ऑप्शन है वो कम से कम 3 से 4 गुना आधे एक घंटे में तुरंत हो जाती है।
हम्म, हम्म,
यानी अगर 50 रुपए में आपने कॉल ऑप्शन लिया और आपने अगर सही डायरेक्शन में ले लिया तो वो 150 से 200 रुपए होने में उसमें समय नहीं लगता एक्सपायरी वाले दिन।
तो यानी कि 15 का लॉट है अभी बैंक निफ्टी, और सोच के देखिए कि 50 पॉइंट का अगर प्रॉफिट हो जाता है तो 15 इंटू पचास उतना पॉइंट का प्रॉफिट हो गया।
हाँ जी, हाँ, प्रॉफिट, हाँ
अब ये डिपेंड करता है कैपिटल कितना बड़ा है, उसको उससे मल्टीप्लाई कर दो, उतना हाँ। बड़ा बनाया जा सकता है।
तो हीरो बैंक निफ्टी इसलिए सबका फेवरेट है कि bank Nifty is a wild animal. मैं बोलता हूं कि जो बैंक निफ्टी है उसकी मूवमेंट बहुत वाइल्ड होती है और बहुत फास्ट होती है। तो ऑप्शन ट्रेडर के लिए तो फास्ट मूवमेंट चाहिए, डायरेक्शन पकड़ लिया तो आपकी कॉल पुट तुरंत डबल या तिबल हो जाती है।
हम्म, हम्म,
इसलिए बैंक निफ्टी बहुत पॉपुलर है ट्रेडर्स के माइंड में।
ठीक है,
बस एक ही चीज हीरो जीरो में हमें ध्यान रखना है कि हमें ओवर लिवरेजिंग नहीं करनी चाहिए, यानी कि हम थोड़ा क्वांटिटी में ही ट्रेड करें जि, जितना कि आप रिस्क ले सकते हो जीरो होने के लिए। कई ट्रेडर गलती ये करते हैं कि वो ये सोचते हैं कि बहुत छोटा प्रीमियम है, हम बहुत सारी क्वांटिटी ले लेते हैं और बहुत सारा पैसा एक ही बार में कमा लेंगे, तो जिसके कारण उनको लॉस होने से सारा कैपिटल चला जाता है, सारा गया।
ठीक है, गया तो वो सारा ही गया।
तो Zero to hero का सबसे की पॉइंट है कि आप उसमें लिमिटेड रिस्क लें, जितना कि आप अगर चला भी जाए तो अगले दिन के लिए आप तैयार हो कि नहीं मुझे फिर से डेटा को देख के नया ट्रेड लेना है।
एग्जैक्टली, क्योंकि Option Trading देखिए रिस्क से आप बच नहीं सकते, रिस्क पार्ट है गेम का, तो आपको रिस्क कंसिडर करके ही रखना है कितना रिस्क आप ले सकते हो हर रोज एक्सपायरी के दिन, नॉर्मल के दिन, उसके हिसाब से ही ट्रेड करना है। ठीक है नितिन सर, आगे बढ़ते हैं।
मैं वीडियो में बताऊंगा आपको कि कैसे रिस्क लेना है, कैसे रिस्क को मैनेज करना है और यहाँ कि कितना रिस्क लेना है।
अच्छा, ये भी हम बात करेंगे अभी, अरे वाह, ठीक है,
तो एक आपको बेसिक आइडिया मिल जाएगा कि मुझे किस तरीके से ट्रेड करना है।
ठीक है,
ठीक है, तो अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एनएसई की वेबसाइट से ऑप्शन चेन का डेटा खुला हुआ है और एक्सपायरी में ट्रेड करने के लिए सबसे रिलायबल डेटा जो है वो ऑप्शन चेन का डेटा होता है, जिसे हम पीसीआर रेशियो बोलते हैं। अब क्या होता है, जैसे एक्सपायरी वाले दिन इंपॉर्टेंट ये है कि आपको कौन सी स्ट्राइक का डेटा देखना चाहिए और किस तरीके से डेटा को देखना चाहिए, वो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जैसे सबसे पहले आज का मैं आपको बैंक निफ्टी का डेटा दिखाता हूं, क्योंकि आज बुधवार है और बैंक निफ्टी की एक्सपायरी हुई है, तो हम सबसे पहले बैंक निफ्टी के डेटा को समझते हैं, उसके बाद हम निफ्टी के डेटा को समझेंगे जिसकी एक्सपायरी कल होने वाली है थर्सडे को, और फिर हम फिन निफ्टी के डेटा को भी समझने की कोशिश करेंगे।
हम्म हम्म।
और इन तीनों डेटा को समझ के मुझे ऐसा लगता है कि हमें एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीके से हमें डेटा को स्टडी करना है, और स्पेशली एक्सपायरी वाले दिन।
परफेक्ट,
तो देखिए, ये ऑप्शन चेन का डेटा है और अभी मैं आपको बैंक निफ्टी के डेटा में लेके चलता हूं और मैं एनएससी से मूव कर रहा हूं, जो डेटा को मैं खुद यूज करता हूं, क्योंकि एनएससी में तो सारा स्ट्राइक्स आ रही है, बट एक्सपायरी वाले दिन आपको ये सारी स्ट्राइक्स देखने की जरूरत नहीं होती है। सपोज कीजिए <clears throat> अगर बैंक निफ्टी 48,000 पे चल रही है तो एक्सपायरी वाले दिन आपके लिए रेलेवेंट स्ट्राइक 48,000, उससे 100 पॉइंट ऊपर और 100 पॉइंट नीचे, बस इतनी ही स्ट्राइक्स का डेटा हमें देखना चाहिए, क्योंकि उससे बाहर की स्ट्राइक्स में प्रीमियम नहीं होते हैं।
ठीक है।
ठीक है, तो वो डेटा के लिए मैं आपको ऑटो ट्रेंडर में लेके चलता हूं, जो ऑप्शन चेन का डेटा जिसे हम लोगों ने डिजाइन कर रखा है।
ये आपने क्यों कहा कि एक्सपायरी वाले दिन सौ पॉइंट ऊपर सौ पॉइंट नीचे ही देखना चाहिए, उसके बाहर वाले में प्रीमियम नहीं होते, इस लाइन का मतलब?
देखिए, सपोज कीजिए 48,000 कॉल का प्राइस, मार्केट का प्राइस चल रहा है, और ये जो मैं बात कर रहा हूं स्पॉट लेवल से, फ्यूचर लेवल नहीं, स्पॉट लेवल से एक्सपायरी होती है, और 48,000 अगर स्पॉट चल रहा है तो अगर आप 48,000 current market price जो अंडरलाइंग है, अब सपोज कीजिए 48,100 की कॉल ऑप्शन का प्रीमियम उस समय होगा करीब 30-35 रुपया और 48,200 का प्रीमियम होगा 10 रुपया।
स्पॉट का मतलब current market price, ठीक है,
अब क्या है, आपको एक्सपायरी वाले दिन अगर आप 48,200 की कॉल ऑप्शन लेते हैं तो आपको प्रॉफिट तब मिलेगा जब 48,200 के ऊपर मार्केट चलेगी, तो उसकी प्रोबेबिलिटी कंपेरेटिवली कम होती है, क्योंकि 200 पॉइंट बढ़ने के बाद आपको प्रॉफिट आएगा।
राइट,
तो नॉर्मली जब हमारा प्रीमियम्स कम है तो हम एट द मनी, यानी जिस लेवल पे मार्केट चल रही है उसी लेवल की कॉल पुट के डेटा को फोकस करते हैं, ताकि मूवमेंट आने से तुरंत मुझे प्रॉफिट मिल जाए, क्योंकि ऑलरेडी उसके प्रीमियम सस्ते हो चुके हैं तो हमें और सस्ते के पीछे नहीं भागना है।
हम्म
तो इस वीडियो में हम इसी चीज को समझेंगे कि एक्सपायरी वाले दिन हमें कौन सा डेटा लेना चाहिए, कौन सी स्ट्राइक लेना चाहिए और कितने बजे हमें ऑप्शन में हीरो जीरो करना चाहिए।
राइट,
हीरो जीरो एक्सपायरी वाले दिन कभी भी आपको सुबह 9 बजे, सवा नौ बजे से 2 बजे तक नहीं करनी चाहिए, 2 बजे तक नहीं करनी चाहिए।
सवा नौ से दो बजे तक, ओके,
हीरो जीरो या Zero To Hero के जो मूवमेंट होती है वो ट्रेडिंग हमेशा 2 बजे के बाद करनी चाहिए, क्योंकि 2 बजे के बाद अगर आप डेटा को देख करके स्ट्राइक्स लेते हैं तो उसका फायदा एक तो, एक तो प्रीमियम कम हो चुके होते हैं, सवा नौ बजे से 2 बजे तक प्रीमियम्स ऑलरेडी घट चुके होते हैं।
उसके बाद मार्केट में कम प्रीमियम का जो गेम होता है वो चालू होता है। तो मेरा अपना एक्सपीरियंस ये बोलता है कि दो बजे के बाद अगर आप डेटा को देख करके ट्रेड लेते हैं तो उसमें आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटी भी ज्यादा होती है और सस्ती चीज को आप महंगे में बेच, बेचने का मौका भी मिलता है।
मतलब कूड़े के भाव में ऑप्शंस मिल रहे होते हैं दो बजे के बाद। अब इतनी सस्ती चीज मिल रही है तो लॉस भी अगर होता है तो बहुत छोटा लॉस होता है, और प्रॉफिट अगर होता है तो बड़ा प्रॉफिट हो सकता है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ठीक है।
तो मैं आज बैंक निफ्टी का डेटा आप लोग को दिखाता हूं और बैंक निफ्टी की हम बात करते हैं। और अभी आप बैंक निफ्टी का डेटा भी मैंने खोला है और कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं कि कैसे हम इस कॉन्सेप्ट को यूज कर सकते हैं, क्या इसमें ट्रिक्स एंड टेक्निक है।
अच्छा, ये कहाँ हम डेटा देख रहे हैं इसके बारे में भी बात करेंगे, इसमें क्या चीजें दिखाने वाले हैं वो सभी बात करेंगे।
हाँ, पहले हमें ट्रिक समझ लेते हैं, ट्रिक हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
हाँ।
अब जैसे आज की जो मार्केट है ये आप देखिए 48,000 ये एट द मनी स्ट्राइक है बैंक निफ्टी की। अब 48,000 अभी तो हम ये क्लोजिंग का डेटा देख रहे हैं, आज एक्सपायरी हो चुकी है, बट सुबह जब मार्केट खुली, अब हमें एक हीरो जीरो ट्रेड लेना है। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हीरो जीरो ट्रेड अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जो भी लेवल मार्केट का, जो भी लेवल मार्केट का दो बजे के आसपास है, सपोज कीजिए आज मार्केट में दो बजे के आसपास का जो मार्केट का लेवल था ये 47,700 के आसपास मार्केट थी, 47,700 के आसपास मार्केट थी। तो ये इन इनके जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है दोनों स्ट्राइक्स का, वो हमें कंपेयर करना है। चेंज इन ओपन इंटरेस्ट दोनों स्ट्राइक्स का, यानी कॉल एंड पुट का।
आ, ये वाला थर्टी थ्री थाउजेंड।
हाँ, अब मैं आपको ये बता दूं कि जो मैं डेटा देख रहा हूं ये चेंज इन ओपन इंटरेस्ट देख रहा हूं, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट देख रहा हूं।
हाँ,
ये जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है ये कॉल्स का है, ये कॉल्स का है, और ये change in open interest puts का है।
क्यों हम चेंज इन ओपन इंटरेस्ट ही देख रहे हैं?
चेंज इन ओपन इंटरेस्ट ये होता है कि आज मार्केट में क्या खरीद या क्या बिक्री हो रही है।
हम्म
एक तो हो गया ओपन इंटरेस्ट, मेरे गोडाउन में क्या माल पड़ा है, तो जो मेरे गोडाउन में पड़ा है उसे हम बोलते हैं inventory, that is called open interest.
हम्म हम्म
और जो मैंने नया माल ऑर्डर किया है that is called change in open interest, यानी मैंने नया क्या मार्केट में खरीदा है।
ठीक है।
तो जिस दिन एक्सपायरी होती है उस दिन नया माल क्या खरीदा या क्या आपने ऑर्डर किया वो ज्यादा रेलेवेंट होता है कंपेयर टू आपके गोडाउन में क्या पड़ा हुआ है। ठीक है,
अच्छा, मतलब एक्सपायरी के दिन ओपन इंटरेस्ट देखने का ज्यादा रेलेवेंस नहीं है, हमारी पूरी नजर चेंज इन ओपन इंटरेस्ट पर होनी चाहिए।
हाँ, अगर हम Zero To Hero प्ले कर रहे हैं तो हमारा हमारा जो पूरा फोकस होना चाहिए वो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट पे होना चाहिए।
ओके,
ठीक है, अगर हम कुछ ऐसी पोजीशन बना रहे हैं जो हम एक्सपायरी के ख्याल से या थोड़ी लंबी या कैरी फॉरवर्ड के हिसाब से प्ले कर रहे हैं तो उसमें हम चेंज इन ओपन इंटरेस्ट और ओपन इंटरेस्ट दोनों कंबाइन करते हैं। बट मैं आपको इतने डिटेल में भी नहीं लेके जाता हूं क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो Zero To Hero है, इसलिए हमें क्या फोकस करना है, एक्सपायरी दो बजे, यानी आपको पॉइंट नंबर वन आपको ये नोट करना है कि आपको दो पीएम के बाद डेटा देखना है। ठीक है, दो पीएम पे आपको नोट कर लेना है कि स्पॉट लेवल क्या चल रहा है।
ठीक है,
सपोज कीजिए बैंक निफ्टी का स्पॉट लेवल है 47,700 का लेवल है, स्पॉट, फ्यूचर नहीं, अंडरलाइंग का।
ठीक है,
अब ये जो लेवल है, इस लेवल का आपको चेंज इन ओपन इंटरेस्ट देखना है, change in open interest call का देखना है और change in open interest same puts का देखना है, करेक्ट।
ठीक है,
कॉल्स का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट कितना है, 71 लाख,
ठीक है, इकहत्तर लाख और इधर तैतीस लाख
71 लाख, यानी यहाँ पे मैं लिख देता हूं 71 लाख है change in open interest calls का, और मुझे पुट्स का दिख रहा है 33 लाख, ठीक है।
लाख, हाँ, और इधर तैतीस लाख।
अब आप यहाँ पे एक रेशियो निकालिए जिसे हम बोलते हैं पीसीआर, पीसीआर यानी कि चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, ये पुट का है, this is put and this is call, ठीक है।
हम्म, हम्म,
ये पुट हो गया, ये कॉल हो गया, तो पुट की कितनी है, 33 लाख।
हम्म,
पीसीआर निकाल रहे हैं, पुट कॉल रेशियो, और कॉल का मेरा कितना है, 71 लाख, तो इज इक्वल टू मेरे पास कितना आया, आधा से भी कम हो गया, अराउंड 0.25 या जो भी आएगा रेशियो एग्जैक्ट आप निकाल सकते हैं, आधे से भी कम आ गया।
सेवेंटी वन, सेवेंटी वन, हम्म, लगभग आधा हो गया, हाँ, फोर, लगभग आधे से भी कम है, हाँ, ठीक है, हाँ,
तो अगर ये रेशियो आधा है या आधे से कम है तो हमें कुछ नहीं करना, ये जो स्ट्राइक है इसकी पुट ऑप्शन खरीद लेनी है।
हम्म, ठीक है।
इसका लॉजिक ये है, हाँ
इस स्ट्राइक का जो करंट रनिंग मार्केट प्राइस है उसका पुट ऑप्शन खरीद लेना है, ठीक है, ठीक है,
हाँ, पुट ऑप्शन खरीद लेनी है 2 बजे के बाद, ठीक है। अभी आप ये 253 देख रहे हैं प्राइस, ये थोड़ा सा अपडेट हो गया, 1 मिनट,
नीचे आ गया, हाँ, आ, ये माउस लेना पड़ेगा ऊपर ले जाने के लिए, वो लिखा हुआ भी हट गया,
कोई बात नहीं। तो अभी आप ये देख पा रहे हैं कि 47,000,
हाँ, पेन लेना है फिर से,
47,700 की जो पुट की क्लोजिंग प्राइस है ये 253।
हम्म, हम्म।
अगर आज के दिन आप इसका प्राइस चेक करेंगे 2 बजे के आसपास, तो ये करीब आपको मिल रही होगी 60-70 रुपीस के आसपास का इसका प्राइस था, जो बढ़ करके 253 हो गई क्लोजिंग में।
मतलब एक्सपायरी का क्लोजिंग आज हो चुका है, उस टाइम पे ये पचास साठ रुपए का रहा होगा जब आप कह रहे हैं, सत्तर के आसपास, ठीक है,
हाँ, 70 के आसपास थी। आप ज्यादा से ज्यादा एक स्ट्राइक नीचे में भी जा सकते हैं। अगर सपोज ये प्रीमियम आपको ज्यादा लग रहा है तो आप उसके एक नीचे वाली स्ट्राइक लेंगे तो ये करीब 40 रुपए की थी, जिसकी क्लोजिंग प्राइस 157 है, तो भी ये 4 गुना आपकी हीरो जीरो हो गई, ठीक है।
हम्म, हम्म,
तो बेसिकली सिंपल ट्रिक है, बहुत ही सिंपल है। आपको जो स्पॉट लेवल है उस लेवल की कॉल और पुट, इन दोनों में कंपैरिजन करना है और ये देखना है कि दोनों में डिफरेंस डबल का होना चाहिए, दोनों में डिफरेंस डबल का होना चाहिए, यानी कि ये 71 लाख है, ये 33 लाख है, तो डबल का डिफरेंस है भाई।
हम्म, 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 ठीक है,
यहाँ पे 71 है, यहाँ पे केवल 33 लाख है, तो डबल का डिफरेंस है, डबल का डिफरेंस है।
हाँ, हाँ, हम्म,
और ज्यादा किधर क्वांटिटी है, इधर है तो मुझे रिवर्स साइड लेना है, उल्टा खेलना है।
हाँ। ठीक है, हाँ, ये हमने लास्ट सेशन में बात करा था कि ज्यादा जिधर क्वांटिटी है हम उसके अपोजिट साइड जो है वो वाला लेना है।
हाँ।
कॉल के साइड ज्यादा डेटा है, पुट के साइड कम है, हम पुट के साइड ले लेंगे। लेकिन हाँ, डिफरेंस देखना है, ऐसा नहीं कि इकहत्तर लाख है और इधर सत्तर लाख है तो हम पुट ले लेंगे, ऐसा नहीं करना।
हाँ, बहुत वैलिड पॉइंट बोला आपने कि अगर ये इकहत्तर लाख है और इधर ये सपोज कीजिए 65 लाख है तो हमें कुछ भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये बैलेंस्ड मार्केट है, दोनों की वैल्यू हमारी जीरो हो सकती है।
हाँ, हम्म,
ये बहुत बहुत वैलिड पॉइंट है और सबसे बड़ी गलती कई बार ट्रेडर से यही होती है कि वो इम्बैलेंस को ही हमें ट्रेड करना है, बैलेंस को हमें ट्रेड नहीं करना है।
राइट, हाँ।
तो इम्बैलेंस का मतलब हुआ कि कम से कम ये रेशियो डबल का होना चाहिए, बड़ा इंबैलेंस होना चाहिए।
हाँ, बड़ा इंबैलेंस होना चाहिए।
तो आपको फिर बड़ा इंबैलेंस होगा तभी तो जीरो से हीरो होएगी, हाँ। और अगर बैलेंस रहेगा तो वो टाइम वैल्यू डिके हो जाएगी।
हाँ,
इसलिए हमें इस तरीके से ये डेटा को स्टडी करना है।
ये फिर से वो लेना पड़ेगा माउस,
और ये तो एक्सपायरी के दिन की टेक्निक हो गई हीरो जीरो। अब आप इसमें और क्या कर सकते हैं, इसे मैं थोड़ा और एडवांस तरीके से और क्लोजली अगर आपको मॉनिटर करना है तो इसमें आप सपोज कीजिए मार्केट, मैं ये मान के चल रहा हूं कि दो बजे 48,000 चल रही है, तो इससे ये, ये स्ट्राइक्स चार, ये आपकी ये, ये बस इतना सा डेटा पे आपको फोकस करना है। ये मैंने एक बॉक्स बनाया आपके लिए, यानी कि बस ये हो गई एटीएम,
मतलब सौ पॉइंट ऊपर सौ पॉइंट नीचे। माउस तो नहीं आ गया? हाँ, आ गया।
ये हो गई एटीएम प्लस वन और माइनस वन, इसलिए क्योंकि जो भी प्रीमियम्स होंगे इसी में होंगे, और आपको, आप अगर आपको लेना है तो इन तीनों में से ही कोई स्ट्राइक पे आप दाव खेल सकते हो Zero To Hero का। इसके अलावा कोई भी स्ट्राइक्स पे हमें ट्रेड नहीं करना चाहिए।
बट, बट बेस्ट है कि हम एट द मनी वाले पे करें।
हाँ, बेस्ट है कि हमें एट द मनी में करना चाहिए।
ठीक है,
ठीक है, तो ये इस तरीके से आप हीरो जीरो फिल्टर आउट कर सकते हैं। ये मैंने आपको अभी बैंक निफ्टी का डेटा दिखाया। इसमें एक और क्या आप यूज कर सकते हैं,
वापस माउस।
अभी मैं आपको बैंक निफ्टी के ओपन इंटरेस्ट के चार्ट्स में लेकर के चलता हूं, और ये अभी मैंने आपके सामने आज का चेंज इन ओआई का चार्ट्स खोला है।
जिन लोगों को नंबर से डर लगता है, ऐसा ग्राफ देख करके वो बड़े खुश हो जाएँगे।
हाँ हाँ, इजी, इजी रिप्रेजेंटेशन हो गया।
हाँ,
अब आप ये देख पा रहे हैं, इसमें ये जो ग्रीन कलर की जो ये कैंडल्स दिख रही है आपको, ये बार चार्ट, ये है कॉल ऑप्शंस, ये हमारी कॉल, ठीक है। और ये जो रेड वाली दिख रही है ये है हमारी पुट, ठीक है।
पुट कर
अब आज की जो इन्वेंट्री है, आज का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट सबसे ज्यादा इस लेवल पे है, 47,700 पे, यानी कि ये चेंज इन ओआई का डेटा है।
अच्छा, ये भी चेंज इन ओआई का ही डेटा है ये? ठीक है, ठीक है।
तो ये जो स्ट्राइक है, ये स्ट्राइक में सबसे ज्यादा कॉल राइटर हैं, इसलिए हमें इस स्ट्राइक की कॉल नहीं लेनी है, क्या लेनी है, पुट लेनी है।
हम्म। पुट लेनी है, डिफरेंस बहुत बड़ा है, तो बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम ले ही लें इसको।
ये देखिए पुट में बहुत ज्यादा है, यहां पे लेनी है।
ठीक है।
तो अगर कभी भी ऐसा डेटा आपको दो बजे के आसपास मिले और मार्केट उसी लेवल के आसपास हो तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है।
हम्म।
और आप, आपके पास तो पांच एक्सपायरी के प्रोडक्ट्स हैं, अगर आप हर दिन इस तरीके की अपॉर्चुनिटी ढूंढते रहेंगे तो किसी ना किसी में कभी ना कभी आपको पांच में से तीन दिन ऐसा मिल जाएगा।
हम्म। ठीक है।
जरूरी नहीं है कि हर दिन आपका जीरो हीरो ही होगी, बट ये अपॉर्चुनिटी देख के हमें ट्रेड करना है। अब आप इंबैलेंस यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये कितना बड़ा इंबैलेंस है, ठीक है,
अच्छा, तो इसको देख के नितिन सर, वो हमें पीसीआर कैलकुलेट करने का भी लफड़ा नहीं है, यहाँ देख के ही समझ में आ जा रहा है कितना बड़ा डिफरेंस है।
कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल इतना बड़ा। अब हाँ। इतना, अब, अब और आप आते हैं नीचे में, आप देखिए यहाँ पे दूसरा इंबैलेंस है, ये पुट का इंबैलेंस है, ये पुट ज्यादा है कॉल कम है, तो फिर हमें ये स्ट्राइक छूना नहीं है, ये स्ट्राइक जीरो हो जाएगी।
हम्म, हाँ।
ये, ये पुट लेने में रिस्क है क्योंकि यहाँ पे पुट ज्यादा है रेड वाली और कॉल कम है।
हाँ। हाँ। बट ये स्ट्राइक प्राइस पे कॉल लिया जा सकता है,
हाँ, बट हमें फिर ओवरऑल देखना होगा कि ओवरऑल किस तरीके का डेटा है, फ्लो क्या है, ओवरऑल पीसीआर का डेटा क्या है।
मार्केट का फ्लो भी तो देखना है।
ये जो मैंने अभी बात करी कि ओवरऑल डेटा के साथ आप क्या करोगे, अब ओवरऑल डेटा देखने के लिए हमें ओवरऑल पीसीआर देखना पड़ेगा, ठीक है। अब उसके लिए हमें कैसे हम समझ सकते हैं उस चीज को। अब जैसे अभी हम बात कर रहे थे बैंक निफ्टी का, तो बैंक निफ्टी का डेटा आज सुबह से ही पीसीआर हमारा नेगेटिव चल रहा था। अब इसमें एक और ट्रिक आप समझ लें कि कैसे हमें इसको यूज करना है। अब देखिए 9:45 से हम देख पा रहे हैं ये डेटा नेगेटिव है, डेटा नेगेटिव है, सेल सिग्नल आ रहे हैं, तो ओवरऑल पीसीआर क्या है, नेगेटिव है।
हाँ, नेगेटिव है।
तो फिर दो बजे हमें किस पे फोकस करना है, पुट पे, कॉल पे नहीं फोकस करना है, क्योंकि दो बजे ओवरऑल डेटा के साथ हमें यह देखना है कि कौन सी स्ट्राइक में सबसे ज्यादा इंबैलेंस आ रहा है और उस स्ट्राइक की जो इंबैलेंस होगी तो हम पुट लेंगे।
हम्म।
किसी भी कंडीशन में कॉल में अपॉर्चुनिटी हम नहीं ढूंढेंगे।
हाँ, मतलब हमारे पास ये कहना चाह रहे हैं कि इतने सारे सेलिंग अपॉर्चुनिटी है, तो अभी जो हमने देखा उधर कि वहां पे पुट, अ, कॉल लेकर के फायदा कमा सकते थे, उधर नहीं जाना है क्योंकि आज का मार्केट करंट टाइम के अकॉर्डिंग पूरा सेलिंग का माहौल है, तो पुट में जाने का, अ, सॉरी, अ, बाइंग वाले में जाने का कोई मतलब ही नहीं है आज का।
हाँ, और ये जो कैलकुलेशन होके आ रही है ना, ये जो आप ओवरऑल डेटा देख रहे हैं, ये सारी स्ट्राइक्स को मिला के है। अभी जो मैं Zero To Hero के लिए मैंने बात करी इंडिविजुअल स्ट्राइक्स की, वो हम दो बजे देख रहे हैं, बट ये जो डेटा सुबह से कैलकुलेट होके आ रहा है 9:45 से 11 दो, दो बजे तक आप देख पा रहे हैं, ये जो जितनी भी स्ट्राइक्स हैं, चार पांच स्ट्राइक ऊपर चार पांच स्ट्राइक नीचे, उन सबका कंबाइंड कैलकुलेशन है।
हम्म।
यानी ओवरऑल सुबह से नेगेटिव ट्रेंड चल रहा है और लास्ट में आप इंबैलेंस देख करके जीरो टू हीरो ट्रेड कर सकते।
ये कंबाइंड कैलकुलेशन का मतलब नहीं समझा मैं, हर स्ट्राइक प्राइस का आप बता रहे हैं?
हाँ, कंबाइंड कैलकुलेशन का मतलब ये हुआ, ये जो स्ट्राइक्स हम देख पा रहे हैं, जैसे कि 48,000, अभी जब हम यहाँ पे पीसीआर निकालते हैं, सपोज कीजिए ये वाला पीसीआर अगर निकालें या इसका अभी हमने पीसीआर निकाला था तो 71 लाख और ये 33 लाख, तो 33 लाख डिवाइडेड बाय 71 लाख, सपोज पीसीआर निकाला 0.30, ये इस स्ट्राइक का पीसीआर आ गया।
हम्म। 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 ठीक है।
अगर आप इस स्ट्राइक का निकालेंगे
तो इसी तरीके से हर स्ट्राइक प्राइस का, हाँ।
हर स्ट्राइक्स का पीसीआर निकलेगा और उसका कंबाइंड यानी कि टोटल पोजीशन का सम मेरा ये हो गया और इस पोजीशन का सम मेरा ये हो गया, इन सबको जब मैंने सम किया तो, और इसका मैं जब पीसीआर निकालता हूं, सपोज कि ये 2 करोड़ 32 लाख है और ये 50 लाख है, तो 50 लाख डिवाइडेड बाई 2.32 करोड़, ठीक है, तो पीसीआर जो निकला वो कंबाइंड पीसीआर हो गया, ठीक है।
हाँ। ठीक है।
तो ओवरऑल पीसीआर का जो डायरेक्शन होगा उसी डायरेक्शन में आपको ट्रेड लेना है और केवल इंडिविजुअल स्ट्राइक्स पे फोकस करके स्ट्राइक सिलेक्शन करनी है। ये simple, uh, zero to hero trick है जिसे आप, uh, हर, हर इंस्ट्रूमेंट में like Nifty, Fin Nifty, Sensex, bank Nifty, हर जगह आप यूज कर सकते हैं। और ये, uh, मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखा है कि ये 60 टू 70%, uh, इसकी एक्यूरेसी भी है।
अच्छा, मेरा एक सवाल है, ये डेफिनेटली लोगों का भी होगा कि अभी थोड़ी देर पहले आपने बोला कि हमें 100 पॉइंट ऊपर 100 पॉइंट नीचे का वो देखना है। अभी लेकिन जब हम टोटल कर रहे हैं तो एक अच्छा खासा ऊपर अच्छा खासा नीचे का टोटल कर रहे हैं, ऐसा क्यों?
हाँ। देखिए, जब आप Zero to Hero ले रहे हैं 2 बजे, तब आपको प्रीमियम खत्म हो चुके होंगे बाकी स्ट्राइक्स में, तो इसलिए आपको केवल ये 3 स्ट्राइक्स पे ही फोकस करना है जिस लेवल पे मार्केट है।
हम्म, हम्म। अच्छा, ये 2 बजे के बाद की बात कर रहे हैं आप, ठीक है।
हाँ, और जब हम सुबह से ट्रेंड निकाल रहे हैं तो फिर हम सुबह से सारी स्ट्राइक्स में काम हुआ होगा, उस समय प्रीमियम होगा, तो इसलिए हम ओवरऑल पीसीआर के डायरेक्शन में ट्रेड लेने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ।
या हाँ, यानी कि देखिए, एक हमारे पास लॉन्ग टर्म ट्रेंड होता है, एक हमारे पास इंट्राडे ट्रेंड होता है।
ओके, समय का खेल है भैया। हम्म।
तो यहाँ पे इंट्राडे ट्रेंड आपका 2 बजे के बाद ये स्ट्राइक्स डिसाइड करेगी और लॉन्ग टर्म ट्रेंड सुबह से जो डेटा चल रहा है वो डिसाइड करेगा उस दिन का।
हम्म, हम्म,
तो उन दोनों के सिंक में हमें ट्रेड करना है।
हम्म, अब समझ में आ रहा होगा लोगों को।
हम्म।
ठीक है,
तो ये तो अभी हमने समझा है, अ, अ, बैंक निफ्टी के बारे में। अब इसमें बैंक निफ्टी में,
माउस लेना होगा,
अब देखिए बैंक निफ्टी में एक और बहुत, अ, यूजफुल टेबल है हमारे पास जो आप खुद से कैलकुलेशन कर सकते हैं, एक्सेल में भी कर सकते हैं। जैसे कि ये इंट्राडे में जो डेटा बन रहे हैं, जो इंट्राडे में डेटा बन रहे हैं उसे हम ये जो भी कॉल या पुट की पोजीशन बनी है, यहाँ पे इंट्राडे ट्रेंड आपको ये दिखता है कि कॉल में आज 96% इन्वेंट्री है, यानी 96% पोजीशन बनी है और पुट में माइनस में है, तो ये सिग्नल मेरा सेल में आ रहा है,
मतलब सीधा सीधा है कि मेरे को कॉल साइड जाना ही नहीं है।
जाना ही नहीं है, क्योंकि ये स्ट्राइक, ये स्ट्राइक, ये स्ट्राइक, ये स्ट्राइक, इन सबका टोटल करके जो सम आई, और ये स्ट्राइक, ये जितने भी पुट्स हैं इन सबका टोटल करके जो सम आता है उसे हम यहाँ पे कैलकुलेशन करके आपको दे रहे हैं कि टोटल मार्केट में जितनी भी पोजीशन बनी है कितना परसेंट कॉल में है, कितना पुट में है, और फिर आपको ये सिग्नल जनरेट होकर के आते हैं और ये लाइव मार्केट में आते हैं।
हाँ।
तो ये तो इंट्राडे का हो गया। और अगर सपोज आप एक्सपायरी का ट्रेंड देखना चाह रहे हैं कि एक्सपायरी में क्या ट्रेंड बन रहा है, तो ये देखिए वीकली ट्रेंड, यानी कि यानी कि आज एक्सपायरी है 21 दिसंबर को, तो 21 ये बेसिकली बैंक निफ्टी का है, एक्सपायरी 20 दिसंबर को है, ये 20 दिसंबर की एक्सपायरी है।
ओके,
तो 20 दिसंबर की आज जब एक्सपायरी हो गई तो इसका वीकली ट्रेंड क्या चल रहा है, यानी 74% कॉल्स में पोजीशंस है और पुट में 25% पोजीशन है, यानी कि कॉल राइटर्स काफी एग्रेसिव है, पोजीशन ज्यादा है।
ये 21 क्यों दिखा रहा है यहाँ पर?
ये आ, हाँ मिस्टेक है, बैक एंड से मिस्टेक है।
शायद मिस्टेक। अच्छा अच्छा, ओके, ठीक है।
तो ये तो आप ये देख पा रहे हैं कि 74% पोजीशन ओवरऑल ट्रेंड में है और इंट्राडे में भी मुझे दोनों मैच हो रहा है।
वैसे भी आपकी एक फिलॉसफी है, मैं रिमाइंड करा देता हूँ। नितिन जी कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू सेबी 90% ट्रेडर लॉस में है, 10% ट्रेडर प्रॉफिट में होते हैं। तो नितिन जी कहते हैं कि जो काम वो 90% ट्रेडर कर रहे हैं हम उसके अपोजिट करते हैं। अगर हम अपोजिट करते हैं तो हम 10% की कैटेगरी में आ जाएंगे जो प्रॉफिटेबल है। तो सीधा सीधा कहना इनका ये है कि भैया यहां देखो इतना बड़ा नंबर है कॉल की साइड, तो मतलब 90% जनता इधर है, हम नहीं जाएंगे उधर, हम इधर आ जाते हैं तो हम आ जाएंगे 10%। ये नॉर्मल सा फिलोसफी है आपका।
देखिए ये जो फिलॉसफी है ये भी मैंने लॉस करके ही सीखा है और कई बार ट्रेडिंग करने के बाद आ, मैंने ऐसा फाइंड किया ओपन इंटरेस्ट के डेटा में कि ऐसा हो रहा है तो आ, उल्टा करने से प्रॉफिट होने लग गया।
अच्छा,
तो फिर इसको मैंने बैक टेस्ट किया। जब मंथली एक्सपायरीज होती थी तो उस समय प्रीवियस पाँच छः साल के डेटा को किया। जब से वीकली एक्सपायरी आई है तो मैं तीन साल से तो लाइव ट्रेडिंग ही कर रहा हूँ, उसके पहले मैंने बैक टेस्ट किया। तो मुझे बैक टेस्टिंग में इसमें 65% के आसपास का हिट रेशियो मिला। बट इसकी ट्रिक ये है कि आपको 11-12 बजे के बाद ही इस डेटा को फॉलो करना है इंट्राडे में। आप अगर उसके पहले करोगे तो डेटा चेंज भी हो जाते हैं।
टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट है।
टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उससे मुझे ये समझ में आया कि अगर हम जो क्राउड है उसके अगेंस्ट हम काम करें तो मेरी विनिंग रेशियो 65% आ रही है। तो फिर वो सब सारे कॉन्सेप्ट को हमने ऑटो ट्रेंडर के अंदर इंप्लीमेंट कर दिया ताकि एक रिटेल ट्रेडर जिसके पास टूल्स Option Trading के लिए नहीं हो पाते हैं वो इसको यूज करके अपने डिसीजंस मेकिंग को, अपने Option Trading को इंप्रूव कर पाए।
तो एक नॉर्मल नोट्स आपके लिए बन सकता है कि नॉर्मल डे में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो 11 बजे के बाद, एक्सपायरी के दिन कर रहे हो तो 2 बजे के बाद।
बिल्कुल, अगर आप Zero to hero प्ले कर रहे हैं तो आपको दो बजे के बाद ही लेना चाहिए।
हाँ,
उसके कई फायदे हैं, प्रीमियम्स कम हो जाते हैं, टाइम कम होता है तो मूवमेंट मिल जाती है, छोटा रिस्क होता है उसमें, तो ये सब फैक्टर्स हैं।
ठीक है,
ये अभी हमने बैंक निफ्टी समझा। अब एक बार मैं आपको निफ्टी भी इसमें इंडिकेट कर देता हूं कि निफ्टी कैसे हम ट्रेड कर सकते हैं, फिर हम फिर निफ्टी की तरफ आएंगे।
ठीक है।
अब देखिए आज की एक्सपायरी की हम बात करते हैं और आज एक्सपायरी निफ्टी की कल होने वाली है, कल थर्सडे है और अभी हम जो बात कर रहे हैं ये निफ्टी ऑप्शंस वीकली डेटा है और इससे हम ये समझेंगे कि कल एक्सपायरी किधर होगी। ये कल एक्सपायरी है और कल एक्सपायरी का क्या डेटा बन रहा है और आज का डेटा क्या था।
दरअसल यही निफ्टी का जो डेट है वहां चला गया होगा।
वहां चला गया वो, तो मैं ठीक कराता हूँ।
अच्छा अच्छा, हाँ। लेकिन कभी ऐसा तो नहीं हो सकता कि इस सॉफ्टवेयर का ये निफ्टी का डेटा बैंक निफ्टी में दिखा जाए?
नहीं, वो ऐसे भी स्ट्राइक्स अलग है, ऐसा नहीं होगा, स्ट्राइक्स अलग है, बट क्या ये डेट का कुछ एरर होगा, इसे मैं ठीक करा दूंगा।
अच्छा, स्ट्राइक प्राइस अलग है, हाँ ठीक है, हाँ।
अब हम, अब देखिए ये बात कर रहे हैं हम लोग कि आज एक्सपायरी वाले दिन क्यों मैं बोलता हूं कि हमें 12 बजे के बाद ट्रेड करना चाहिए, क्योंकि आज का डेटा आप देख सकते हैं 11-12 बजे के बाद डेटा में चेंजेस आए हैं और जो भी डेटा 12 बजे के बाद बनता है उसकी एक्यूरेसी 65 टू 70% हमें मिल जाती है। अब आज आप देखिए 12 बजे मार्केट में पीसीआर नेगेटिव हो गया, सुबह तक पॉजिटिव था ये
हम्म, हम्म।
और 12 बजे नेगेटिव हुआ और उस समय मार्केट का क्या रेट था 21,616।
हम्म,
और फिर आप देख पा रहे हैं कि जो क्लोजिंग हुई है वो कहां पे हुई है 21,201, यानी पीसीआर टर्न हुआ नेगेटिव 21,616 पे और मार्केट बंद हुई 21,201 पे, यानी चार सौ, 400 पॉइंट का आपको यहाँ पे ट्रेड मिला, 400 पॉइंट का।
हम्म। 400 पॉइंट एक ही दिन में नीचे
कम से कम आप पुट नहीं लेते या छोटा प्रॉफिट लेते, हो सकता है 400 पॉइंट कई बार ऑप्शन ट्रेडर नहीं होल्ड कर पाते हैं, तो वो छोटा प्रॉफिट लेते, कम से कम लॉस तो नहीं होता, उल्टे साइड आप नहीं फंसते। तो जो
आज, लेकिन गजब हुआ, 400 पॉइंट नीचे चला गया निफ्टी।
400 पॉइंट और सिग्नल बहुत बढ़िया है। सिग्नल आप देखिए 12 बजे के आसपास सिग्नल आ गए और ये सिग्नल हम लोगों ने जो हमारे प्रीमियम Telegram चैनल के सब्सक्राइबर हैं उसे हम लोगों ने 11:35, 11:40 पे एकदम हल्ला कर करके बता दिया कि भाई ये सिग्नल चेंज हो गए हैं, आप मार्केट में कॉल से भागो। जैसे मैं अभी बात कर रहा था कि, अ, पीसीआर के जो डेटा में सिग्नल आए थे वो आपको आए थे 12 बजे। ये पीसीआर का डेटा टर्न हुआ नेगेटिव 12 बजे,
हम्म,
बट हम लोगों ने क्यों 11:30 पे ही सिग्नल दे दिया, 11:30 से 11:45 के बीच में कि आप मार्केट से भागो, ठीक है।
हम्म,
उसके पीछे एक तो अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूं, ये मैं आपको दिखा रहा हूं हर 15 मिनट का डेटा। इसमें एक खासियत यह है कि आप 5 मिनट का भी डेटा देख सकते हो।
ठीक है।
तो जब आप 5 मिनट्स का डेटा देखते हैं तो आपके पास एवरी 5 मिनट ये डेटा अपडेट होने लग जाता है। अब ये डेटा जब एवरी 5 मिनट अपडेट हो रहा है तो आप यहां पे देखिए ट्रिक क्या थी 11:45 के आसपास डेटा में बहुत ज्यादा चेंजेस आने लगे थे, यानी पीसीआर देखिए 3.24 था, फिर अचानक से 2.85 हुआ, यानी पोजीशन चेंज हो रही है, 2.1 हुआ, बहुत तेजी से पीसीआर गिर रहा है।
हम्म, मतलब बड़ी तेजी से गिर रहा है पीसीआर, साढ़े तीन से ढाई के और ढाई से सीधा दो के आसपास।
हाँ, तो हाँ, तो हम लोगों ने यहाँ से ऑब्जर्व चालू करना चालू किया कि अच्छा ये कुछ हो रहा है, कुछ हो रहा है, कुछ हो रहा है, कुछ हो रहा है।
हम्म,
अचानक से यहाँ पे देखा ये, ये आ गया, ठीक है। तो ये 5 मिनट का जब हम डेटा ट्रैक कर रहे थे तो ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट पे हम लोगों ने अपने जितने भी यूजर हैं उनको मैसेज फ्लैश किया कि भैया कॉल से भागो। अब वो कैसे आप, अब वो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे किया। मैं आपको ये, हाँ हाँ, हम Telegram पे देख रहे हैं, ये प्रीमियम Telegram चैनल है और इसमें ये देखिए ये सेम डेटा जो अभी हमने डिस्कस किया उसी के बारे में हम बात करते हैं, क्योंकि लाइव ट्रेडिंग हम कैसे करते हैं उसके बारे में हम बात करते हैं।
आप Telegram पे देख रहे हैं? ठीक है, ठीक है।
देखिए सुबह सुबह मार्केट खुली, 11 बजे तक डेटा, सुबह सुबह मार्केट खुली और आप ये डेटा देख पा रहे हैं, ये पॉजिटिव था जो अभी हमने डिस्कस किया साढ़े नौ से ग्यारह बजे तक। बट इसमें हम लोगों ने ये लिखा data at the rate 11 A M positive, buy on dips would be better as we are up by 150 point, यानी हम लोग ऑलरेडी ये, ये, ये 9:35 पे ऑलरेडी 150 पॉइंट ऊपर थी, तो हम लोगों ने बोला अभी कुछ नहीं करेंगे, 150 पॉइंट ऊपर है निफ्टी, निफ्टी 150 पॉइंट ऊपर है, तो अभी हमें बाय ऑन डिप करेंगे क्योंकि पीसीआर पॉजिटिव था उस समय, ठीक है।
ये साढ़े नौ बजे आपने ये बता दिया था, टाइम आ रहा है। हाँ, हम्म, ठीक है।
ये हम लोग की ओपनिंग स्ट्रेटजी थी, ठीक है।
हम्म, हम्म,
We will indicate the entry as we get low risk entry point. उसके बाद नेक्स्ट मैसेज ये देखिए डेटा अचानक से,
वो नहीं क्लिक हुआ, हाँ हो गया।
ये देखिए ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट का,
हाँ, ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट पे PCR data turn negative after gap up.
हाँ हाँ ठीक है, तो ये
ओके, better wait and watch as per PCR data, calls avoid करना ये आपने लिखा है।
हाँ ये लिख दिया क्लियर कि भैया हमें कॉल्स अवॉइड करना है।
हाँ,
और ये देखिए PCR data avoid calls for some time, ठीक है। और ये जो एक और डेटा मैं आपको अभी दिखाऊंगा, उसी सॉफ्टवेयर के अंदर ये पीसीआर का स्लोप है जो हम लोगों ने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था कि पीसीआर के डेटा को हमें कैसे यूज करना है।
हम्म,
तो ये देखिए स्लोप है, ये स्लोप इंडिकेट कर दिया कि निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का स्लोप नेगेटिव है, ठीक है।
हम्म,
और उसके Nifty and bank Nifty both are supporting, not supporting the market, ठीक है।
ठीक है। ये गिरता हुआ हमारे को कितने बजे दिखने लग गया, इसमें दिख रहा है क्या?
ये आप देखिए साढ़े बारह है ना, ये टाइम भी आ रहा है ना, ये बारह साढ़े बारह के आसपास, बारह साढ़े बारह, बारह, उसके बाद मार्केट में एक्चुअल में सेलिंग आई।
अच्छा, यहाँ टाइम है। हाँ,
तो बेसिकली आप क्या है, इस डेटा से अर्ली आप कैच कर सकते हैं कि किस तरीके से मार्केट गिरी। और फिर आप देखिए इनफैक्ट उसके बाद मार्केट गिरती चली गई। और फिर हम लोगों ने आज पोल भी कराया और अब पोल में हम लोगों ने ये कराया।
अच्छा,
अब मैं आपके सामने पोल, आपके सामने ही मैं पोल करता हूं। आज का पोल क्या था, PCR data turn negative at the rate 12 PM.
Hmm.
Nifty futures उस समय कितना था?
इक्कीस हजार छह सौ सोलह।
21,616।
हम्म।
After that Nifty future fell, fell to 21,400 जब हम लोगों ने पोल किया, ठीक है, more than 200 point.
हम्म।
We indicated strongly to avoid the calls at 12:58 PM when Nifty futures trading इस समय, मतलब निफ्टी फ्यूचर 21,616 पे ट्रेड कर रहा था। हम लोगों ने क्लियर बोला कि भाई मार्केट में वीकनेस आएगी, पीसीआर नेगेटिव हो गया। अब वोटिंग करीब बहत्तर सौ सात हजार दो, दो सौ चौहत्तर ने किया।
बहत्तर सौ लोगों ने, सात हजार दो सौ लोगों ने किया। हम्म।
अभी मैं वोट कर रहा हूं आपके सामने, मैं आपके सामने वोट कर रहा हूं तो एक वोट बढ़ेगा।
अब माउस लेना पड़ेगा।
हाँ, अब देखिए, हाँ, चौहत्तर सत्तर और किसी ने वोट किया होगा, जो भी आ गया।
सात हजार दो सौ सतहत्तर हो गया। हाँ।
तो अब ये देखिए, अब, अब 66% लोगों ने बोला कि I got saved in the calls and saved big loss with the help of PCR data, credit goes to PCR data.
Okay.
34% ने बोला कि I did not follow the PCR data and trapped and lost.
हम्म।
तो इससे लर्निंग हमें ये मिलती है कि ये जो 34% हैं ये कल से फिर इस डेटा को ध्यान देंगे ताकि धीरे-धीरे इनकी ये रेशियो इधर शिफ्ट होता जाएगा।
हम्म।
तो जो सेबी का डेटा है कि भाई 85% को लॉस होता है, ठीक है, और 15% को प्रॉफिट होता है। अभी हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि 66% को प्रॉफिट हो रहा है, 34 को लॉस हो रहा है।
प्रॉफिट हो गया, हाँ।
बट जैसे जैसे ये अवेयरनेस बढ़ेगी, लोग ये डेटा को फॉलो करने लग जाएंगे, डिसिप्लिन, तो ये जो रेशियो है ये हम 70-30 की तरफ मूव कर सकेंगे। तो मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि ये डेटा को आप देख करके कम से कम इस डेटा के अगेंस्ट ट्रेड नहीं करें।
हम्म।
और ये वोट परसेंटेज भी अच्छे खासे ट्रेडर्स हैं, 72, 77 ये लाइव ट्रेडर हैं, ये छोटा मोटा सैंपल साइज भी नहीं है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मॉडल की एक्यूरेसी कितनी अच्छी है। और ये जो वोटिंग है ये केवल आज की ही नहीं है, आज तो आप देख पा रहे हैं ये टुडे हम देख पा रहे हैं 20 तारीख का है आज, और अगर मैं और कल का भी वोट एक बार आपको दिखा देता हूं कॉन्फिडेंस गेन करने के लिए। ऑब्जेक्टिव ये है कि आप इस पे कॉन्फिडेंस लाएं और कल के, क्योंकि देखिए यहाँ पे अभी, अ, मैंने लॉगिन किया है, सा, सागर जी भी, अ, Telegram चैनल में ज्वाइन है, बट ये वोटिंग नहीं करते हैं, तो <laughs> इनका वोट जो है वो अभी खाली चल रहा है, इसलिए मैं वोट आपके सामने कर दे रहा हूं। कल, हाँ, अब ये देखिए कल का वोट है, कल का वोट है, यस्टरडे आपको दिख रहा है यहाँ पे, वन सेकेंड, ये देखिए,
ये ऊपर चला जा रहा है, नाराज हो रहा है लग रहा है ये।
ये, ये यस्टरडे का वोट है और डेटेड 19 दिसंबर we have indicated positive data at the rate बीस चार सौ पांच, और उसके बाद उन्नीस पांच सौ पांच हो गई, 100 पॉइंट निफ्टी ऊपर चली गई with strong conviction and with supporting data.
उन्नीस बीस हजार चार सौ पांच, हाँ हाँ,
अब ये डेटा क्या था? डेटा पीसीआर है और कुछ भी नहीं है, स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन और यही डेटा है। अब मैं आपके सामने इसकी वोटिंग करता हूं। अभी तक के वोट्स कितने हैं इसमें? ये है 6335।
छह हजार तीन सौ पैंतीस,
अब मैं आप वोट करें,
तीन सौ छत्तीस। हाँ, कल का है तो किसी और ने नहीं किया होगा, हम लोग कर रहे हैं।
336 हो गई। हाँ, तो हम लोग कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि हमारा ये जो रेशियो है, ये, ये हमारा 65% लोगों ने बोला yes I have taken the calls and book profit positive PCR data.
पैंसठ परसेंट का है।
तो फिर वो जो बात हम कर रहे थे कि जो रेशियो है सेबी का कि 85% लोगों को लॉस होता है, हम्म। हम काफी हद तक यहाँ पे इंप्रूव कर पा रहे हैं। हम 35 से 65 की तरफ मूव कर गए।
हम्म, एक लर्निंग निकल रही है यहाँ पे। वैसे मैं अपने पिछले, पहले, पहले सेशन से बात कर भी चुका हूं। देखो, कई बार कैंडल्स में झूठ हो सकता है, चार्ट में झूठ हो सकता है, डेटा कभी झूठा नहीं हो सकता। तो अभी ये चीजें प्रूफ होती दिख रही है। ये सारा कैलकुलेशन जो निकाल रहे हैं ये बेस्ड ऑन डेटा निकाल रहे हैं। नहीं नितिन सर,
ये, ये देखिए, मैं डो-, जो डेटा की अभी मैं बात कर रहा था, अब प्राइस जैसे आपने बात किया कि प्राइस झूठ हो सकता है, डेटा नहीं हो सकता, हम्म। वो उसका रीजन भी ये है कि देखिए प्राइस का जो मूवमेंट होता है, कोई भी इंडिकेटर हो या, अ, प्राइस हो, वो वॉल्यूम से मूव होता है, बट जो डेटा बनता है वो पैसे से बनता है। यानी अगर आप ओपन इंटरेस्ट क्रिएट करते हैं तो एक लॉट को ओपन इंटरेस्ट क्रिएट करने में 2 लाख का कैपिटल लगता है, क्योंकि बायर भी होता है उसमें सेलर भी होता है, हम्म। तो ओपन इंटरेस्ट हमेशा कैपिटल से बनता है।
मिनिमम दो लाख का कैपिटल चाहिए।
मिनिमम 2 लाख का चाहिए, बट वॉल्यूम तो मार्जिन से हो सकता है।
हाँ,
तो चार्ट्स में कई बार आप स्पाइक देख सकते हैं, वो वॉल्यूम से हो सकता है, वॉल्यूम स्पाइक हो सकता है।
अच्छा, वॉल्यूम का मतलब कुछ लोग नहीं समझ रहे होंगे, तो वॉल्यूम का मतलब बाइंग सेलिंग, वो कितना फ्रिक्वेंटली हो रहा है।
हाँ, बाइंग सेलिंग, हाँ वो स्पाइक से, हाँ कुछ भी हो सकता है, वो स्पाइक से होता है।
मैंने खरीदा, उसने बेचा, उसने खरीदा, उसने बेचा। हाँ,
बट जो ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होता है वो हम्म। ऐसे भी 3 मिनट तक जब तक वो वॉल्यूम सस्टेन नहीं करेगा ओपन इंटरेस्ट में काउंट नहीं होगा।
ओपन इंटरेस्ट में जो आप डेटा देखते हो वो तीन मिनट तक अगर वो डील मतलब सस्टेन कर रही है, स्क्वायर ऑफ नहीं हुआ है, तभी वो ओआई में आता है।
हाँ, अब आपको ये मैं डेटा दिखा रहा हूं लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से। ये कल हम लोगों ने क्यों कॉल ऑप्शन लिया और 100 पॉइंट मार्केट ऊपर चली गई, ये, ये देखिए स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग सीन, ये स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग, ये सारी स्ट्राइक्स में हम देख पा रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए, ये, ये लॉजिक के साथ हम लाइव मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं कि इस स्ट्राइक्स पे पुट राइटिंग है, यहाँ पे पुट राइटिंग है, कॉल और पुट। तो जब सारी स्ट्राइक्स में पुट राइटिंग है तो मार्केट में नीचे आने के चांसेस नहीं है। तो ये डेटा का लॉजिक शेयर करते हुए, इनको इसका लॉजिक को शेयर करते हुए हम लोगों ने बोला कि हमें
माउस
Data data indicates we are ready for the up move and short covering towards above इक्कीस पांच सौ स्पॉट सून।
हम्म।
ठीक है, और उसके बाद मार्केट में मूवमेंट आई और जिसकी वोटिंग आपने देखी आज। ठीक है, तो ये जब लॉजिक आपके साथ आप ट्रेड करते हैं तो आपको ट्रेड होल्ड करने का कॉन्फिडेंस आता है।
आ, हम्म।
इसी में सेम ये देखिए जो मैं ग्राफ दिखा रहा था, ये पीसीआर का ग्राफ है, ये स्टडी की हम बात कर रहे हैं। और ये पीसीआर का ये देखिए इस तरीके से ये ग्राफ में ये डेटा यहाँ से ऐसे मूव कर रहा है, मूव कर रहा है बैंक निफ्टी और निफ्टी का।
हम्म।
तो यहाँ पे कॉल लेने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
हम्म।
ठीक है, और फिर
अल्टीमेटली जो मैं समझ पा रहा हूँ नितिन सर, बेसिकली आपने इसके थ्रू डेटा का रिप्रेजेंटेशन इजी कर दिया, जो सबसे ज्यादा मुश्किल होता है लोगों को समझना डेटा।
हम्म इजी कर दिया बेसिकली, मुश्किल होता है बिल्कुल। अब जैसे आपको आज आपने एक और वोटिंग कर लेते हैं प्रीवियस मंडे की, उसके पहले तो फिर हम आगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में आएंगे, ताकि आपको तीन दिन की वोटिंग दिख जाए तो समझ में आ जाए कि किस तरीके से हम हर दिन वोट करते हैं ट्रेडिंग करने के बाद,
ओके, वोटिंग वोटिंग खेलते हैं ये।
हाँ, ताकि एक पब्लिक ओपिनियन के साथ हम ट्रेड कर पाए और हमें समझ में आता है लोग इसमें कितना इंप्रूव कर रहे हैं।
<laughs> हाँ।
अब देखिए ये आ गया हमारा नया वोट।
हम्म।
ठीक है, अब क्या है, टुडे एटीन अठारह दिसंबर, अभी हमने बीस का किया, उन्नीस किया, अब हम अठारह में आ गए।
टुडे अठारह दिसंबर का है ये, ठीक है। हम्म।
अठारह में क्या आ रहा है, today eighteen December Nifty future close down by ninety points.
ठीक है।
ठीक है, I was trading today with negative PCR data inputs and ended the,
hmm. close down by 90 points, नब्बे पॉइंट नीचे।
हाँ, अब ये बोल रहे हैं कि मुझे प्रॉफिट हुआ और ये बोल रहे हैं लॉस हुआ।
हम्म।
अब मुझे पता नहीं है कितना परसेंटेज किधर है। जब आप वोट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कौन जीता है।
ठीक है, ठीक है।
टोटल अभी तक का जो वोट्स है अट्ठावन सौ छियासठ है।
अट्ठावन छियासठ वोट से। हम्म।
अब सागर जी को नहीं पता है कि ये क्या परसेंटेज आने वाली है।
हम्म। हम्म।
ठीक है, डेटा ये बोल रहा है कि close down by 90 points.
Hmm.
I was trading today with negative PCR, मैं नेगेटिव पीसीआर के साथ ट्रेड कर रहा था, ended in profit.
हम्म। हम्म। Hmm.
I was trading against the PCR data and loss today.
हम्म।
अब आप, आपको जहां पे भी वोट करना आप कर सकते हैं।
ठीक है, मैं तो नीचे करूंगा।
चलो जी, तो आप चौंतीस परसेंट में आ गए।
आ, मैं लॉस में हो गया मतलब।
हाँ, मतलब आपने डेटा को फॉलो नहीं किया और यू आर इनटू 34% और 66% लोगों ने प्रॉफिट बनाया। तो फिर वही आ गया, एटीन्थ को भी हमारी वोटिंग में ये आ गया कि जो सेबी बोलती है कि नहीं 85% लोगों को लॉस होता है, बट अगर आप इस डेटा को फॉलो करें तो मैं बोलता हूं कि 65% लोगों को प्रॉफिट हो रहा है। तो तीन दिन की वोटिंग, ऐसे आप हर दिन की वोटिंग है, आप बोलो तो मैं आपको प्रीवियस
तो ऐसे, ऐसे तो आप सेबी को गलत कर दोगे फिर।
नहीं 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 वो, वो तो फैक्ट्स है, ये फैक्ट है जो सेबी का बोलना है कि लॉस हो रहा है, दिस इज अ फैक्ट.
सेबी कह रही नाइन्टी परसेंट लोग लॉस, लॉस कर रहे हैं। हम्म। ठीक है।
बट मैं इस वीडियो के थ्रू ये बोलना चाह रहा हूं कि फैक्ट को हम अपने कर्म से ठीक कर सकते हैं।
हम्म।
कर्म का मतलब हो गया कि डिसिप्लिन, रूल्स और ट्रिक्स को अगर हम फॉलो करें तो ये जो रेशियो आ रहा है, इस रेशियो को काफी हद तक हम इंप्रूव कर सकते हैं।
हम्म।
हमसे गलती होती है इसलिए हमें लॉस होता है।
हम्म।
गलती क्या होती है कि हम डेटा को नहीं देखते हैं, हम किसी फैक्ट्स पे ट्रेड नहीं करते हैं, तो हमें लॉस हो जाता है। बट अगर समझ नहीं पाते हैं, तो ये सिंपल तरीके से मैंने कोशिश करी है कि आप लोग तक पहुंच पाऊं और सागर जी ने मुझे बुलाया ताकि मैं आपके पास पहुंच पाऊं।
क्या डेटा देखते भी हैं तो समझ नहीं पाते।
तो ये सब फैक्ट्स को देख के आप वोटिंग को देख पा रहे हैं कि भाई यहाँ पे लोग कर रहे हैं और हमारा परसेंटेज काफी इंप्रूव हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले साल दो साल तक अगर हम इस तरीके से अवेयरनेस करते रहें तो जो सेबी का डेटा है देखिएगा वो भी धीरे धीरे चेंज होने लग जाएगा।
हम्म। अमेजिंग, ये तो खतरनाक हो जाएगा। मतलब साठ परसेंट से तो ऊपर ही है।
हाँ, और वोटिंग मेरे पास हर दिन की है। आप अगर अभी तो जैसे मैंने आपको तीन दिन की दिखा है, एक दिन और लेते हैं तो
एक और दिन लेते हैं। हाँ, वैसे तब तक मैं बता दूं, इस Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
आ, आ गई, ये देखिए वोटिंग आ गई।
हाँ।
ठीक है, अब अब आप लोगों को बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा होगा कि आज क्या रिजल्ट आने वाला है। अब आज की, आज का क्वेश्चन क्या था?
हम्म।
PCR data was positive from opening, यानी हम बात कर रहे हैं पीसीआर डेटा की, जो हम इस वीडियो में सीख रहे हैं हम उसी पे प्रैक्टिकली ट्रेड कर रहे हैं, कुछ भी थ्योरी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है, टुडे डेटेड फिफ्टींथ दिसंबर, यानी हमने अठा-, हमने बीस की वोटिंग देखी, उन्नीस की देखी और अठारह की देखी, और फिर दो दिन सैटरडे संडे पड़ गया तो, अ, सत्रह और सोलह चला गया।
हम्म। हम्म। ठीक है।
अब पंद्रह की हम देख रहे हैं।
हम्म।
Nifty closed up at a new high, ठीक है, न्यू हाई पे निफ्टी क्लोज हुई।
हम्म। हम्म।
अब मैंने वोटिंग आप पढ़, आप पढ़ के बताइए।
ठीक है।
Looking at positive PCR I myself trading calls and profitable today. तो पॉइंट नंबर वन, मैं प्रॉफिटेबल था पीसीआर देख के, अभी मुझे वोट पता नहीं है।
ठीक है, ठीक है।
Looking at positive PCR data I was trading puts, यानी पॉजिटिव पीसीआर था बट मैं पुट ट्रेड कर रहा था against the data and loss today.
हम्म।
अब हमें ये यहाँ पे देखना है कि पीसीआर डेटा के साथ जो अगेंस्ट कर रहे थे वो जीते हैं या ये जीता है जो साथ कर रहा था।
हम्म। हम्म।
भाई लॉजिक यही है।
हाँ हाँ, मतलब ये देखना है कि जो डेटा आपने शेयर करा उसके अकॉर्डिंग ज्यादा लोग प्रॉफिटेबल हुए या ज्यादा लोग लॉस हुए।
अब आप हाँ हाँ अभी तक हमने तीन दिन देखा तो प्रॉफिटेबल रहे, अब हम चौथा दिन देख रहे हैं।
हाँ,
अब आप वोटिंग आप करें,
चलो इस बार मैं भी प्रॉफिटेबल ही डाल देता हूं। 73%।
यस आपके सामने। तो अब बोलिए, अब, अब आप बताइए कि, अ, मैं हो सकता है एज अ इंडिविजुअल गलत हो सकता हूं, बट एज अ वोटिंग आप देख पा रहे हैं यहाँ पे चौवालीस सौ बीस लोगों का सैंपल साइज है और आज तो और बेटर है seventy three percent.
73% लोगों ने प्रॉफिट किया अगर उन्होंने आपकी बात मानी तो।
पीसीआर डेटा, मेरी बात नहीं, पीसीआर डेटा को फॉलो किया। मैं अपनी बात आपको नहीं मानने के लिए बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं आप पीसीआर डेटा को फॉलो कीजिए।
हम्म। हम्म।
और मैं जो आज प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूं, ये मैं पीसीआर डेटा को प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूं। मैं ना कोई सॉफ्टवेयर प्रमोट कर रहा हूं, ना मैं अपना Telegram चैनल प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूं।
हम्म।
मेरा ऑब्जेक्टिव है कि आप पीसीआर डेटा को फॉलो करें, जिधर से भी करें, ये डेटा अपने आप में आपके लिए यूजफुल एंड प्रॉफिटेबल है।
हम्म। अच्छा, एक चीज मैं देख रहा हूँ, रोज के रोज लोग बढ़ते जा रहे हैं, चवालीस हजार, फिर पचपन सौ, फिर पैंसठ, नए लोग आ रहे हैं इसमें।
हाँ, बढ़ रहा ये ट्रस्ट, ट्रस्ट आ रहा है, ट्रस्ट आ रहा है और प्लस इसमें वही पार्टिसिपेट करते हैं जिन, जिन्होंने प्रॉफिट बनाया है।
अच्छा, ट्रस्ट आ रहा है, ओके ओके,
कई लोग हो सकता है ट्रेड नहीं करते हैं तो वो वोट नहीं करते हैं, जो लोग ट्रेड करेंगे वही वोट करेंगे क्योंकि उनको लॉस हुआ या प्रॉफिट हुआ।
हाँ, हम्म
तो अदरवाइज जिन्होंने कुछ भी नहीं किया तो वो ट्रेड, वो वोट नहीं करते हैं।
हम्म हम्म,
तो इस तरीके से, तो इस तरीके से आप हर दिन हम वोटिंग करते हैं, आप पुराना वोट देख सकते हैं तो आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से ये डेटा काम करता है।
सही बात है, ठीक है ठीक है ठीक है, वंडरफुल।
तो बस अब मैं वापस से आपको डेटा में लेके आता हूं कि हम पीसीआर अभी हमने डिस्कस कर लिया।
माउस,
अब ये पीसीआर डेटा है जिसकी मैंने आपको वोटिंग कराई और ये हर दिन हर इंस्ट्रूमेंट में, यानी कि आप फिन निफ्टी ले लो, निफ्टी ले लो, बैंक निफ्टी ले लीजिए, सेंसेक्स ले लीजिए, सारा डेटा हमारे पास अवेलेबल है और इसे हमने बड़े सिंपल तरीके से डिजाइन किया है।
हम्म
और इसका की है कि आपको 12 बजे के बाद आप फॉलो करें। और इसके लिए कई सागर जी ने भी लास्ट वीडियो बनाई थी जिसमें भी और हम लोगों ने एक्सप्लेन किया था, वो भी आप देख सकते हैं।
हम्म,
वो पार्ट 1 हो गया, ये पार्ट 2 हो जाएगा।
हाँ हाँ,
तो अगर आप दोनों को देख करके मुझे ऐसा लगता है तो काफी हद तक आपको समझ में आ जाएगी कि कैसे इसे हम यूज कर सकते हैं।
हम्म, ठीक है। अच्छा, ये थोड़ा इसके बारे में बता दो नितिन सर।
देखिए ये, ये निफ्टी का डेटा है और निफ्टी के डेटा में जैसे कि यहाँ पे स्ट्राइक्स आ रही हैं, लास्ट आ रही है, चेंज इन ओपन ओपन इंटरेस्ट है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है। अभी हम निफ्टी की बात कर रहे हैं।
मतलब जो डेटा एनएसई ऑप्शन चेन में बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, मच्छर का मुंडी जैसा दिखता भी नहीं है, यहाँ साफ साफ दिख रहा है और छोट कम कॉलम है, वहां भतेरे कॉलम है, सारे देखने की जरूरत भी नहीं होती।
हाँ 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 हाँ, और रेलेवेंट स्ट्राइक ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। हमारे लिए बहुत ज्यादा डेटा देखने से क्या होता है, ट्रेडर कंफ्यूज हो जाता है।
हाँ हाँ,
ट्रेडर क्योंकि ट्रेडिंग करते समय दिमाग ऐसे ही खराब होता है, पोजीशंस देख करके, तो आधा दिमाग तो अपने आप ब्लॉक हो जाता है।
हम्म, हाँ हाँ,
तो अगर हम बहुत ज्यादा डेटा देखेंगे तो समझ में भी नहीं आता है। तो हमें ये इंपॉर्टेंट है कि हमें कौन सा डेटा कब देखना है, ये जानना बहुत जरूरी है। तो आपके लिए जो रिलेवेंट डेटा है वो हमारे पास इस सॉफ्टवेयर में अवेलेबल है, आप यहाँ से देख सकते हैं।
ठीक है,
और अगर आपको मेंटरशिप लाइव मार्केट में चाहिए कि भाई लाइव मार्केट में ये डेटा को सीखें कैसे करें, तो फिर आप प्रीमियम टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं।
हम्म,
वहां पे क्या है, लाइव मार्केट में आप ये डेटा का इंटरप्रिटेशन हम पोस्ट करते रहते हैं, तो वो आपके लिए हेल्पिंग हो सकती है।
मतलब दो चीजें हैं, एक तो ये सॉफ्टवेयर है, ये सॉफ्टवेयर का सब्सक्रिप्शन लेकर के आप डेटा देख के खुद एनालाइज करो क्या करना है। ये सॉफ्टवेयर का डेटा नहीं देखना है मुझे, नहीं मुझे डायरेक्ट चाहिए, तो उसके लिए Telegram है पेड वाला, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, तो उनको डायरेक्ट डेली बेसिस पे कॉल्स मिलते रहेंगे।
हाँ हाँ, देखिए सॉफ्टवेयर और प्रीमियम Telegram में फर्क यह है कि जैसे हम लोग नैनीताल जाते हैं तो वहां पे बोट दो तरीके की मिलती है, एक मिलती है पैडल बोट और एक मिलती है बोट विथ अ ड्राइवर।
हाँ हाँ,
तो ये जो ऑटो ट्रेंडर है ये पैडल बोट है, आप इसे लेकर के खुद चलाएं और मार्केट को एंजॉय कर सकते हैं। इसमें सारा डेटा है।
हालांकि सीखने के पर्सपेक्टिव से बड़ा अच्छा है ये।
हाँ हाँ, सीखने के पर, और इसमें बहुत सारा डेटा है, इंडेक्स का भी है, आपको स्टॉक्स का भी है।
हाँ, हम्म
और जो प्रीमियम टेलीग्राम चैनल की मैंने बात करी वो बोट विद अ ड्राइवर है, यानी उसमें हमारे एनालिस्ट हैं, मैं हूं, हम लोग गाइड करते रहते हैं लाइव मार्केट में कैसे करना है। और वो वो बेसिकली निफ्टी सेंटर्ड है।
अगर आपको फिन निफ्टी, बैंक निफ्टी या सेंसेक्स या स्टॉक्स में ट्रेड करना है तो आपके लिए सॉफ्टवेयर काफी यूजफुल है। और अगर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी में केवल फोकस करना है तो फिर प्रीमियम Telegram चैनल आपके लिए बेहतर है।
अच्छा, एक चीज और ऐड कर दूं, जो लोग नितिन जी को पहली बार देख रहे होंगे, नितिन जी एसएमसी ग्लोबल के रिसर्च एनालिस्ट हैं, हाँ सर?
जी।
और डेली आप कितने लोगों को ट्रेडिंग कराते हैं?
देखिए, मेरे साथ प्रीमियम Telegram चैनल में करीब आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अभी नौ हजार, नौ हजार पाँच सौ।
इसका मतलब 9000 लोगों की जिम्मेदारी रोज आपके सर पे होती है।
हाँ, बहुत, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
हम्म।
और क्या है, 9000 लोगों के साथ हम लाइव मार्केट में ट्रेड करते हैं, लाइव उनको डेटा दे, देते हैं ताकि उनकी लर्निंग होती रहे और अर्निंग तो लर्निंग होगी तो आपकी अर्निंग भी होती रहेगी।
हम्म। तो मतलब मैं
और मेरे, मेरे लाइव मार्केट में कई सारे सोर्स भी आते हैं, आ, आ, वो मैं आपको एक बार दिखा दूं ताकि आप मुझे ट्रैक कर सकते हैं।
हम्म।
कैसे ट्रैक करेंगे? चैनल में जब आप आएंगे तो आपको बहुत सारी चीजें, हमारे वेबिनार्स भी होते हैं, जैसे कल वेबिनार हुआ था intraday option trading using option Greeks, तो सीख भी सकते हैं।
अच्छा, मतलब सीख भी सकते हैं, ठीक है।
हमारे एनालिस्ट आते हैं, वेबिनार्स करते हैं। ये टीवी पे हमारे रेगुलर शोज आते हैं, डेली के तीन शोज आते हैं।
अच्छा अच्छा, नितिन मुरारका एसएमसी ग्लोबल।
हाँ, डेली के तीन शोज आते हैं, तो वो आप देख सकते हैं।
हम्म।
दोपहर में शो आता है, आफ्टरनून में आता है, रात में भी आता है। अब ये देखिए, कल यहाँ पे सुपर हिट कॉल्स आई जी बिजनेस की और उसमें नितिन मुरारका की आ रही है बाय निफ्टी इकतालीस इक्कीस चार सौ पचास की पुट।
हम्म। अच्छा, नितिन मुरारका ये कह रहे हैं, ये बता रहे हैं, ठीक है।
हाँ, तो ये ये हिट हो गई। तो ये हिट इसलिए हुई क्योंकि मैंने पीसीआर डेटा को फॉलो किया। ये ये मैं हिट नहीं हूँ, ये पीसीआर का डेटा हिट है।
मतलब नितिन जी का मेन फोकस ये है कि पीसीआर डेटा ही सब कुछ है, पूरी तरीके से पीसीआर से सबको समझा जा सकता है।
हाँ। हाँ। हाँ, पीसीआर से सबको समझा जा सकता है, पकड़ा जा सकता है मार्केट में, और आ, मार्केट की डायरेक्शन को बड़ी आसानी से पकड़ा जा सकता है।
हम्म। ठीक है।
अब देखिए, ये जी बिजनेस पे मेरे स्पेसिफिक ट्रेड्स आते हैं, trading calls in Nifty and bank Nifty, और हर दिन मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को 12:35 से 12:50 के बीच में आते हैं।
हम्म। hmm. हम्म। ठीक है।
निफ्टी के निशानेबाज के नाम से मुझे जाना जाता है मीडिया पे, यानी निफ्टी के निशानेबाज।
ठीक है।
और ये मंडे टू फ्राइडे हर दिन आता है ये शो 12:15 से 12:30 के बीच में।
ठीक है।
और मंडे और वेडनेसडे को इवनिंग में 7:40 से 7:50 पे बजाज आर आजकल ये शोज आते हैं। ये तीन शोज मेरे रेगुलर चलते हैं और ये शो इसलिए चल रहे हैं, इसलिए चल रहे हैं कि मैं पीसीआर डेटा को फॉलो कर रहा हूं।
हम्म।
अगर मैं ये डेटा फॉलो नहीं कर रहा होता तो ये कभी भी मुझे इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी ये सोर्स करने का नहीं मिलता है, क्योंकि निफ्टी और बैंक निफ्टी में, में ट्रेड करना वन ऑफ द रिस्किएस्ट, मतलब कि रिस्की का मतलब क्या है कि गलत होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, तो आपकी क्रेडिबिलिटी पूरी दाव पे होती है।
हाँ। हम्म।
तो मुझे ये पीसीआर डेटा ही बचा के रखता है क्योंकि मैं इसको फॉलो करता हूं और ये मुझे बचा के रखता है और मैं इसके हिसाब से ट्रेड देता हूं तो हमेशा 60-70% विनिंग परसेंटेज आ जाती है। तो इसके थ्रू अपील यही है कि आप लोग ये डेटा को कहीं से भी लें, सीखें, समझें, मगर पीसीआर को जरूर यूज करें।
वंडरफुल, वंडरफुल, मजा है नितिन सर। तो आज के सेशन में और भी कुछ है सीखने को, आज का ओवर करें?
नहीं, देखिए, मैंने बेसिक आपको इस वीडियो के थ्रू कम से कम वोटिंग के थ्रू आपको ये मन में ये हमने जगाने की कोशिश करी कि ये डेटा एक काम की चीज है और आप इसे ट्राई करें, यूज करें।
ठीक है। हम्म
और कॉन्सेप्ट हीरो जीरो का बड़ा सिंपल है, जो आपने समझा है आप उसको यूज करें। इतना ही है आज के लिए मेरी तरफ से।
ठीक है, wonderful, thank you very much Nitin sir. आज अच्छा बहुत कुछ सीखा है हमने भी और आपने भी, तो इनके रिलेटेड कुछ सवाल वगैरह हो ना तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। हम नितिन जी को वापस से घर से उठा के लाएंगे इनके और दोबारा इनसे सीखेंगे। और, और बाकी आप बताना कमेंट बॉक्स में सीखने में मजा आए तो। बाकी Telegram और ऑटो ट्रेंडर जो सॉफ्टवेयर है, इन दोनों का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो thank you very much Nitin sir, दोबारा आपको, अ, उम्मीद है दोबारा फिर मैं आपको बुलाऊंगा।
बिल्कुल Sagar ji, and thank you very much. और मुझे भी यही आशा है कि जो आपके व्यूअर्स हैं, जिनको ऑप्शंस में अब काफ़ी इंटरेस्ट आ रहा है, तो वो Option Trading सीखें। और जैसे हर वीक एक्सपायरी, हर दिन एक्सपायरी होने लग गई है, तो उसमें लॉस कम से कम हो और सेबी का जो डेटा एंड फैक्ट्स है उसे हम कम से कम काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर पाएं।
हाँ,
इसी ऑब्जेक्टिव के साथ आज हम लोगों ने ये वीडियो बनाई है। Thank you very much.
Wonderful.